नमस्कार दोस्तों स्वावत है आप सभी का सरकारी टूडे नियूज के ओफीशल यूटूब चैनल में दोस्तों अगर आप पोस्ट ओफिस जीडियेस की भरती के लिए आविधन करने जा रहे हैं तो आप सभी को कुछ बातों का ध्यान रखना होगा काफी भारी मातरा में यहाँ पर फोरम जो है रिजेक्ट हो रहे हैं काफी सारे बच्चों के तो अगर आपने भी अप्लाई कर दिया हैं तो आपको यी वीडियो को लास तक देखना होगा काफी सारी अपडेट निकल कर आ रही है तो सारी की सारी जानकारी आपको देंगे अगर आप पोस्ट ओफीस GDS में 100% नोकरी पाना चाते हैं तो आपको एक छोटा सा काम करना होगा वो काम क्या करना है वो हम आपको बताने वाले हैं वीडियो काफी इंपोर्डेंट है आप सबसे पहले में सके और वीडियो को लाइक जरू किजेगा चली दोस्तों आगे बढ़ते हैं बात करते हैं पोस्ट ओफीस GDS भरती 2023 के बारे में जिसके ऑनलाइन फोरम शुरू हो चुके हैं आप इदन शुरू हो चुके हैं स्टेप बाई स्टेप आपको आप इदन कैसे क करना है वो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं ताकि आपका भी फोरम जो है रिजेक्ट ना हो क्योंकि यहां पर काफी भारी मातरा में काफी सारे बच्चों का फोरम जो है रिजेक्ट हो रहा है यह फोरम भड़ते समय काफी सारे बच्चे जो हैं गलतिया क कर रहे हैं और वो सवाल भी हमसे पूछ रहे हैं बार-बार ठीक है तो अगर आपको आपने वो गलती कर दी है तो उसका आप सुधार भी कर सकते हैं वो कैसे वो हम आपको बताएंगे तो चलिए आपको सीधा ओफिशल वापसाइट पर लेके चलते हैं दोस्तों हमारी जो इं दोस्तों हम आ चुके हैं सीधा ओफिशल वापसाइट पर सरकारी टूटे नियूस डाट कॉम पर और आज हम बात करेंगे जीडियस एक्रूप्मेंट दो हजार बाइस के बारे में आप किजिगा दो हजार तेजिस की भरती के बारे में जो की तीसरी बार निकाली गई है औ यहां पर एक बड़ा सवाल यह है काफी सारे बच्चे जो है 16-17 साल की उमर में भी दसवी पास कर लेते हैं तो क्या वो अप्लाई कर सकते हैं नहीं वो अप्लाई नहीं कर सकते हैं केवल 18 साल की आपकी उमर होनी चाहिए आवेदन शुल्ग जो है जनल ओबीसी से केवल 100 र ग्रेजूट के बेसिस पर अप्लाई कर सकते हैं तो मैं कहना चाहता हूं कि यहां पर केवल 10 वी के अधर पर ही आपको आवेदन करना होगा चाहिए आप 12 वी हो पास या ग्रेजूट पास ठीके इसके आवेदन जो है शुरू हो चुके हैं 23 अगस 2023 इसकी लास डेट है ठीक वहीं आपर उम्र सीमा क्या रखी गई है और यहाँ पर क्वार्ण मंपर कॉप्रोटर इना होगा तो मैं कहता हूं कि यहां पर कम्पॉटर का सेटिवुक pierwszy नहीं देना है केवल आपके पास में घ्यान होना चीए knowledge होनी है, cycle चलाना भी आनी चीए, ठीक है, तो यहाँ पर आप पूरी जान कर ले सकते हैं, apply कर सकते हैं, वहीं, यहाँ पर सरकर वाइस जो notification जारी किया गया है, उससे भी आप check out कर सकते हैं, कि आपके राज्ये में कितनी कितनी vacances है, category wise, उसी के according आप apply कर सकते हैं, वहीं apply करने अगर आप जारकर में हैं, तो apply कर सकते हैं, पंजाब में, राजस्तान में, कहीं पर भी रहते हैं, तो यहाँ पर click कर दीजेगा, आपको पूरी के पूरी जानकरी मिल जाएगी, circle wise यहाँ पर आप जानकरी ले सकते हैं, जैसा कि यहाँ पर जो भी circle wise है, उसे आप यहाँ प तो दस्वी की मार्शिट में जो भी आपकी जानकरी है, वही आपको डालनी है, जैसा कि आपका नाम क्या है, पिताजी का नाम क्या है, माताजी का नाम क्या है, डेटो बर्त क्या है, यह चारों की सरों जानकरी आपके दस्वी की मार्शिट में होती है, उसके बाद आपका mobile मोबाइल नमबर और इमेल आईडी वही डालना है जो आप रोज़ना इस्तिमाल में लेते हैं अदरवाइस तो आपके पास में OTP नहीं आएगा और यहां पर पोस्ट ओफिस की तरफ से जो भी आपको जानकरी देनी होगी आपके मोबाइल पर या इमेल पर वह आपको नहीं म इस्प्रियंस क्या है और जो भी आपसे जानकरी मांगे जाती है वो फिलप करके फॉर्म को सब्मिट काना है बाकि सभी जानकरी जो है आप इस नोटिफिकेशन से ले सकते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रू किसेगा